देखें बहुत सारे हमारे भाई लोग ओडिसा से बिलोंग करते हैं और ओडिसा से वो लोग जाते हैं कूलकता में काम करने के लिए बाहर में जाते हैं because अब आप लोग को जाना नहीं होगा क्यूंकि ओडिसा में वियर हाउस में बंपर भरती आचुका है जी हाँ आप लोग बिल्कुल सही वीडियो देख रहे हो इनफेक्ट जो इनफोर्मेशन आपके साथ में शेयर करने वाला होना जॉब्स के रिगार्डी बहुत बेश्ट होने वाला इनफेक्ट सब परकार के पोश्ट है क्योंकि बिल्कुल फ्रेस और नया वियर हाउस का ओपनिंग होने जा रहा इनफेक्ट सारा कुछ डिटेस दूँगा उससे पहले गाईस अगर नए हो तो डिफिनिटली करना सबस्क्राइब क्योंकि यहाँ पे आप पिछले सब वीडियो को उठागे देखो न यहाँ पे जितने भी जॉब्स का इंफॉर्मेशन हम देते हैं भाई बिल्कुल फ्री होता है उसका कोई रजिस्ट्रेशन या फिर चार्ज नहीं होता है इसके लिए बिल्कुल निश्चिंद रहे और जो जॉब्स का इंफॉर्मेशन देता हूँ सटीक होता है चलिए वीडियो सुरू करते हैं उसे पहले गाईज एक छोटा सा एक वेस्ट भी करता हूँ कि अगर ने हो तो सबस्क्राइब जरूर करना वीडियो कर लाइक करना और प्यारा सा आप लोग ओपिनियर भी देना टेली ग्राम पे जाके टेली ग्राम का लिंक हमन मैं आपको बोलू कि यहां पर अभी जो फिलिप कार्ट का ओपनिंग होने वाला वडिसा में जस्ट की हमारे पास में टोटल डेटा आचुका है कितने में कितना रिक्वारिंग है क्या है नहीं है तो वह सब कुछ डेटा आचुका है इनफेक्ट मैं जो सेर करने वाला जिस्ट प्लीज डॉंट इगनॉर फोर इस वीडियो आप इगनॉर ना करें क्योंकि अगर इगनॉर करते हो ना तो फिर प्राब्लम्स मुझे नहीं होता है या आपको ही प्राब्लम्स होता है तो यहां पे देखे यहां पर जो सेर करने वाला हूँ आपके शाहत में बेसि से कम आपका 10W pass होना बहुत ज़ादा जरूरी है उसके बाद आपको बता दू age limitation देखो 10W pass उस rear case में होगा जब आपका वेर हाउस helper से उपर वाले post में होगा ठीक है ना इसमें तो 5W 8W को भी ले रहें वो आपका housekeeper और cleaner का post है उससे उपर वाला post में minimum qualification 10th pass required किया ही गया है उसमें हम कुछ नहीं कह सकते when delivery executive है उसमें भी 10th pass को requiring किया गया है उसमें फिलिपकार्ट में warehouse sales पर उसमें भी 10th pass को hiring किया गया है सिर्फ और सिर्फ दो majorly post के लिए जिसमें एक housekeeper आता है एक cleaner आता है उसके लिए 8th pass, 5th pass को भी रख रहे है company इसके लिए आप लोग बिल्पुल निश्चिंद रहे हैं अब देखिए यहाँ पे जो offer किये गए है salaries salary बहुत बेहतरी है मैं उसको बारे में discussion करूँगा age limit 18-35 साल के बीच में है 18-35 वाले जो भी candidate है वो definitely कर सकते है कोई भी आपको औस विधा और परिशानिया नहीं होने वाली वेल बात करूँ यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ओडिशा में warehouse का जो bumper भरती है उसके बारे में बता रहा हो तो आप लोग थोरा ध्यान से समझदा है इसमें housekeeper का जो sell दी रहेगा वो 8000 से 10,000 रहेगा और दसवी पास का जो रहेगा जिसमें warehouse seller पर आते हैं security guards आते हैं when delivery executive आते हैं उसका जो sell दी रहेगा 10 से 15,000 के बीच में रहेगा supervisor and data entry का रहेगा 12 से 17,000 के बीच में रहेगा वही बात करूँ आपका manager का तो 25,000 रुपे तक sell दी मेरेंगे managers का इसमें कोई issues वाली बात नहीं है accommodation provide हो जाएगा company के तरफ से accommodation के उपर ही अभी properly काम हो रहा है आप लोग का accommodation बन रहा है तो accommodation complete हो जाएगा just I am sharing for you accommodation complete होगा तब ही vacancies full आ जाएगा मेरे पास में accommodation अभी ready हो रहा है बट हाँ vacancies बहुत लारगा है इसमें drivers भी जाएगा driver का sell दस से लेकर के 35,000 रुके तक sell दी रहेगा वो निर्धारित करेगा कि कौन सा कितना बड़ा गारी है और कौन सा license आपके पास में कितना अनुभव है यह सारा कुछ depend करेगा in fact जो भी information आपके साथ में share करता हूँ सटीक है आप लोग एक काम करना आप लोग seat book कैसे करना description में दियेगा email id पे सब लोग अपना रेजिन भेजो सबको आपको नौक नहीं मिलेगा thank you so so much everybody for watching this video धन्यवाद दोस्तों आपका हमारी इस video को पूड़ा रेखने है